नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। Welcome है आपका Kundli Tv के शो पंडित जी कहिन में। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपकी मुलाकात करवाती हूँ हमारे वास्तु एस्ट्रो न्यूमरोलॉजी एक्सपर्ट और स्पिरिचुअल गुरु kamal nandlal जी से। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों, आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
दोस्तों, हर बात संभव है, लेकिन एक बात बिल्कुल भी संभव नहीं है। मेरे लिए भी संभव नहीं है वैसे पंडित जी।
क्या?
बताओ। वो है लेडीज़ के पेट में बात पचना, यानी कि जिसको हम गॉसिप क्वीन भी बोल देते हैं। पंडित जी ऐसा क्यों, फिर लेडीज़ को ही क्यों ऐसे मशहूर किया हुआ है कि लेडीज़ के पेट में बात नहीं पचती?
भाई ये तो हमारा एक रंग है।
जी।
अगर चीज़ों में रस और रंग ना हो, अगर स्त्रियां गॉसिप ना करें, अगर उनके पेट में बात पच जाती तो वो लंबोदर हो जाती हैं जो गणेश जी होते हैं।
जी। जी।
हम इसके पीछे आज शास्त्रीय आधार भी ढूंढेंगे। साथ बसात में बिल्कुल शास्त्र आधार है।
मतलब इसको भी आप शास्त्र के आधार से जोड़ देंगे?
इसी कारण गणपति का नाम लंबोदर है। मुद्गल पुराण क्या कहता है?
जी।
लंबोदर नमस्तुभ्यम सततम मोदक प्रिय, अर्थात लंबोदर आपको नमस्कार है। और लंबोदर किसे कहते हैं?
जी।
बड़े पेट वाले। जो पेट में बात पचा जाते हैं उनके पेट हमारे जैसे बड़े होते हैं।
जी। मतलब आपको हर बात पच जाती है?
पच जाती है, हंड्रेड परसेंट पच जाती है।
जी।
और यही कारण है कि भगवान गणपति का नाम लंबोदर है।
जी।
शब्दों को देखेगा, लंबा उदर यानी कि लंबोदर।
जी।
जिनके पेट में बात पच जाए, जिनका पेट बड़ा हो, गणपति की जो आकृति है वो है पेट पचाने वाली। देखिए, स्त्रियों के पेट में बात ना पचना के पीछे एस्ट्रोलॉजिकल रीजन भी है।
जी।
मैं आपको वो भी बता देता हूं। जितने भी लोग आपने समृद्ध देखे होंगे, समृद्ध जो बहुत ज्यादा पैसे वाले हैं, मैं नाम नहीं लूंगा किसी का भी, आपने देखा होगा उनका टमी थोड़ा सा बाहर निकला हुआ होता है।
जी।
यूजुअली लोग उन्हें मोटे सेठ जी बोलते हैं।
जी।
जानते हैं उसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे कारण है कि बृहस्पति पांचवें स्थान पर अपनी दृष्टि दे रहा होता है, या किसी भी तरीके से पांचवां स्थान जो है वो एक्टिवेटेड होता है।
जी।
और स्त्री का पेट कब फूलता है?
जी।
जब वो प्रेग्नेंट होती है, जब उसको ईश्वर की सबसे बड़ी then मिलती है।
जी।
उसके पीछे एक लॉजिकल रीजनिंग है। पांचवां भाव पेट में बात ना पचने वाली जो स्थिति है, हालांकि ये मानसिक स्थिति है, लेकिन पांचवें भाव से हमारा ज्ञान भी देखा जाता है।
जी।
तो स्त्री के पास जो ज्ञान आता है ना, वो उसे एकदम उगल देती है। ना उगले तो उसके पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है। कहते हैं ना कि स्त्री के पेट में बात नहीं बचती है, यार बहुत दिन से मैंने कुछ डिस्कस नहीं किया, एक राज की बात बतानी है, पेट में दर्द हो रहा है।
जी। जी।
और पूछते नहीं है क्या छुपा रहा है तू, तेरे पेट में दर्द होगा। इसका कनेक्शन पांचवें भाव से है। ये सिर्फ लोकोक्तियां नहीं है मित्रों, ये हमारे शास्त्रों ने बृहत पाराशर होरा शास्त्र, गर्ग संहिता, मुदगल पुराण, बहुत सारे ऐसे धार्मिक हमारे और एस्ट्रोलॉजिकल शास्त्र हैं जिन्होंने हमारी हैबिट से, हमारे क्रियाकलापों से हमारी प्रिडिक्शंस को जन्म दिया है।
जी।
जैसे मैं बहुत टेंशन में हूं, आदमी क्या करता है, अपने सर को इधर उधर दबाना शुरू कर देता है या अपना सर खुजाना शुरू कर देता है। यार अगर उसे कुछ नहीं आता, आपने देखा होगा कोई पहेली होती है तो हम क्या करते हैं, हल्का सा सर खुजाना शुरू कर देते हैं।
जी।
उस समय पे हमारा लग्न एक्टिवेटेड हो जाता है। पैसा आने वाला होता है या जाने वाला होता है तो हाथ में खुजली शुरू हो जाती है। कुछ बुरा होने वाला तो, तो आंखें फड़कना शुरू कर देती है।
जी।
इसी तरीके से स्त्री का पांचवा भाव एक्टिवेटेड होता है आफ्टर प्रेगनेंसी, और उसको इस तरीके से ईश्वर ने डिजाइन किया है कि उसके पेट में एक नया संसार, एक नया जीवन बच सके।
जी।
स्वयं ईश्वर को भी उसी पेट से ही आना पड़ा था, क्योंकि पांचवा भाव सबसे शुभ भाव माना जाता है और वो एक ऐसा स्थान है कि वहां पर किसी भी तरीके के पाप के लिए जगह नहीं होती है।
जी।
और वहां पर स्वयं भगवान आ रहे होते हैं बच्चे के रूप में, इसलिए औरत अपने पेट में कोई बात नहीं पचाती और उसे उगल देती है।
जी।
और मेल क्या है, सारे झूठ कलाप पेट में पचा लेता है और इसलिए उसका पेट बड़ा हो जाता है।
जी।
ये एक गणपति का फॉर्मुलेशन है कि आप जो भी सुने अपने कानों से उसे अपने पेट में पचा लें।
जी।
और स्त्री इसलिए नहीं करती है क्योंकि उसको जगह देनी होती है, वो जगह खाली होनी, होनी होती है ईश्वर के आने के लिए। बच्चों में भगवान होता है तो भगवान ऐसे ही होता है, वो जगह सबसे ज़्यादा पवित्र होती है, वो जगह सबसे ज़्यादा स्पष्ट होती है जहां पर ईश्वर को प्रवेश करना होता है। और इसके पीछे पौराणिक आधार भी है।
जी।
ये पौराणिक आधार mahabharat से है और युधिष्ठिर ने शापित कर दिया था। अभी हम एस्ट्रोलॉजी के बारे में और भी देखेंगे, लेकिन आपको पौराणिक संदर्भ भी बता दूं। युधिष्ठिर ने अपनी मां को ही, kunti को ही शापित कर दिया था जब उसे बात पता लगी कि कर्ण जो है वो उनका रियल ब्रदर है, और ये बात kunti ने छुपा रखी थी संपूर्ण संसार से।
जी।
और लास्ट में जाकर ये पता लगा कि कर्ण जो था वो pandavos का भाई था। अगर ये पता लग जाता, कर्ण को भी पता लग जाता, और कर्ण ने तो अपनी मृत्यु स्वयं चुनी थी।
जी।
उसने यही तो कहा था कि हे मां kunti, तुम्हारे पांच पुत्र ही बचेंगे।
जी।
पांच ही बचे, कर्ण का वध हुआ।
और वो एक बहुत बड़ा अधर्म था जो कर्ण का वध हुआ।
जी।
अगर यही बात kunti खोल देती, उससे पहले स्त्रियों के पेट में बात पच जाती थी, लेकिन उसके बाद क्योंकि श्रापित हुई kunti युधिष्ठिर द्वारा, धर्मराज युधिष्ठिर द्वारा, जिनके वाणी में सत्य बसता था, तब से स्त्रियों के पेट में कोई बात नहीं पचती।
जी। जी।
ये एक किंवदंती है, इसे पौराणिक वृतांत के अनुसार समझा जा सकता है। इसके अलावा स्त्री का पांचवां भाव उसका उदर होता है और यही भाव एजुकेशन का भी होता है, यही भाव आपके ज्ञान का भी होता है।
जी।
पुरुष क्या करता है, समाज में जब बैठता है, बिजनेस करता है, तो बहुत सारे झूठ पचाता है, क्योंकि संपूर्ण जो अर्थ है, जो लक्ष्मी है, वो अपने साथ साथ अलक्ष्मी को भी लेके चलती है।
जी।
अलक्ष्मी क्या है? झूठ है। क्या कोई बिजनेसमैन किसी से सच कहता है कि मैं आपको एक मोबाइल बेच रहा हूं और इस पर मुझे ढाई हजार रुपए की बचत हो रही है, तो दूसरा आदमी उससे हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट मांगेगा, बोलेगा क्यों ढाई हजार कमाएगा तू, दो सौ रुपये ही कमा, बाकी का मुझे बाईस सौ रुपये का डिस्काउंट दे दे। तो यहां पर झूठ बोला जाता है।
जी।
तो वो जो झूठ है, राज की बात है, हम उससे झूठ नहीं बोलेंगे, ये तो बिजनेस टैक्टिक है। इस चीज को पचा लेना ये पुरुष ज्यादा करते हैं, इसलिए उनका उदर थोड़ा बड़ा हो जाता है। और यही कारण सुख और समृद्धि के लिए आपको कई चीजों को, कई राज को, मैं असत्य को नहीं बोल रहा हूं, कई राजों को आपको अंदर पचाना होता है।
जी।
इसलिए गणपति का नाम लंबोदर है, मुद्गल पुराण का ये फ्रेज है। और स्त्रियां क्योंकि उस जगह को खाली रखती हैं गर्भ धारण करने के लिए, कि उस जगह पे ईश्वर अपना एक अंश भेजेगा, तो इसलिए स्त्रियां पेट में बात नहीं पचा पाती।
ठीक है पंडित जी, ऐसे है कि कई बार ऐसा होता है गॉसिप क्वींस जो होती हैं वो किसी का घर भी खराब कर देती हैं, यानी कि उनके पेट में बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं पचती, लोगों के घर तक खराब हो जाते हैं।
नहीं,
कोई ऐसा भी उपाय है कि मतलब इस चीज़ से बचा जा सके?
देखिए बिल्कुल ठीक है, आ, स्त्रियों में आ, ये कमजोरी नहीं है, ये स्त्रियों की एक क्वालिटी है कि वो बातूनी होती हैं, और ये अच्छा भी है क्योंकि इसी से घर में चहल पहल रहती है, इसी से घर में स्त्री हमारे घर की गृह लक्ष्मी है, और गृह लक्ष्मी का काम चंचल और चपल होता है, यानी कि घर में हर चीज़ देखेंगी, गीला टॉवल तो नहीं रखा हुआ है, बेड कैसा है, कमरा साफ क्यों नहीं है, नौकरानी के साथ में भी बातचीत करेंगी, पड़ोस की भी खबर लेंगी, और जो आपकी मेड सर्वेंट्स होती हैं सबसे ज़्यादा गॉसिप तो यही फैलाती हैं।
जी। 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 जी।
तो जो भी कुछ होता है हमारा कनेक्शन है ये, हम कनेक्शन है पांचवें भाव का सेकंड हाउस से। पांचवा भाव उदर और दूसरा भाव वाणी यानी कि आपकी जबान, और दूसरे और तीसरे का फ्यूजन है ये, और इसी से पराक्रम भी बढ़ता है। तो एक तो बोलें, गॉसिप करें, गॉसिप करने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन जब भी बोलें ऐसा बोलें ताकि किसी का घर खराब ना हो। तो उसके लिए जो स्त्रियां बहुत ज़्यादा गॉसिप करती हैं या उनके मुंह से आ, कभी कुछ अनायासी विदाउट एनी इंटेंशन, कोई बैड इंटेंशन नहीं होता, लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसी बातें निकल जाती हैं, तो थोड़ा सा काम ज़रूर किया करें कि स्त्रियां, वो स्त्रियां अपने नाभि पे केसर लगाया करें।
जी। जी। जी।
उससे सिर्फ ज्ञान की बातें ही बाहर आएंगी, अज्ञान बाहर नहीं आएगा या किसी की बुराई बाहर नहीं आएगी।
जी।
और बृहस्पति पांचवें भाव में जब विराजमान हो जाता है, जब बहुत अच्छा हो जाता है, तो वो व्यक्ति को शुभ कर देता है।
जी।
और स्पेशली वो महिलाएं जो बहुत ज़्यादा गॉसिपिंग करती हैं, उनको अगर वो केसर लगाती हैं अपनी नाभि पे, तो उससे नॉलेज बहुत अच्छा आ जाएगा। देखिए पुरुष में क्या होता है, वो बहुत सारा नॉलेज गेन कर लेता है और आउटबर्स्ट उसका बहुत कम करता है।
जी।
स्त्री क्या होती है, जितना नॉलेज लेती है उससे दोगुना ज़्यादा आउटबर्स्ट कर देती है। उसे कहते हैं किसी चीज़ को मसाला लगा देना।
जी। जी बिल्कुल।
तो वो मसाला जीवन का एक रस है, अगर वो रस ही ना हो तो जीवन में फिर मज़ा कैसा है।
जी।
अगर आपके घर की स्त्री चहकेगी नहीं तो आपकी दुनिया महकेगी नहीं। ये बहुत अच्छा है, लेकिन कभी भी इस तरह की वार्तालाप जो किसी दूसरे का घर खराब कर दे वो नहीं होनी चाहिए।
जी बिल्कुल। जी।
आप ज़रूर गॉसिप करें, गॉसिप करते रहें, क्योंकि दुनिया की 50% अगर आबादी गॉसिप नहीं करेगी तो दुनिया बहुत बेरुखी सी, बेरंग सी और रसहीन हो जाएगी।
जी। तो पंडित जी इसके रिलेटेड आप हमें कोई टिप दे दीजिए।
देखिए, जो ये टिप उन लोगों के लिए है बेसिकली जो बहुत ज़्यादा बातचीत करती हैं या एक्स्ट्रा गॉसिपिंग करती हैं या अपने घर के भी राज नहीं रख पाती हैं।
जी।
अगर उनके घर में बहुत ज़्यादा पैसा है या पति की कोई आदत खराब है या उनके सास के साथ में अगर कोई उनके टेंशन है तो उसे दूसरों को ना बताएं, हाँ उसको सॉल्व करें। और उसके लिए क्या है कि आपको एक बात समझनी होगी कि आपका अगर दूसरा भाव और पांचवें भाव में कनेक्शन बिगड़ा हुआ है, ये तब होता है जब सूर्य जो है वो पीछे रह जाता है और बुध आगे निकल जाता है, अमूमन ऐसे लोगों का।
जी।
तो ऐसे लोग क्या करें कि अपने इससे स्त्रियां काले धागे में एक कौड़ी पिरोकर, कौड़ी देखा होगा आपने, जिससे हम एक ज़माने में जुए भी खेले जाते थे और लोग कहते थे ना दो कौड़ी का आदमी है, है ना, और उसी कौड़ी से करोड़पति भी बनते हैं।
जी। जी बिल्कुल। जी।
तो क्या करें, बुध को पांचवें भाव में एक्सरसाइज करवाएं, काले धागे में यानी कि शनि को, और उसमें जो मौली कौड़ी जो पिरोई हुई है वो पिरो के अपनी अगर कमर पे बांधें स्त्रियां, आपने देखा होगा कई स्त्रियां बांधती हैं, तो निश्चित रूप से आप बहुत ज़्यादा किसी की बुराई नहीं करेंगी और अपने परिवार के या अपने घर परिवार के, अपने हस्बैंड के, अपने, अपने ससुराल, एंटायर ससुराल के कोई भी राज दुनिया को नहीं दे पाएंगी।
जी,
वो अच्छा रहेगा, आपके घर में स्थायित्व भी रहेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV और Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।